हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके June 2022 term and exam के रिजल्ट के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्हें अपना रिजल्ट चेक करना नहीं आता है और बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका रिजल्ट अभी तक नहीं आया। तो दोस्तों, आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि अभी तक आपका रिजल्ट क्यों नहीं आया है और अगर आपका भी रिजल्ट नहीं आया तो आपको क्या करना है जिससे कि आपका रिजल्ट जो है वो आ जाए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है और यहाँ पर इस वेबसाइट पर आना है। यहाँ से आप अपना रिजल्ट जो है वो चेक कर सकते हैं। यहाँ पर अपना इनरोलमेंट नंबर आपको फिल करना है, इसके बाद आपको सबमिट करना है। जब आप यहाँ पर सबमिट करते हैं तो यहाँ पर सबमिट करने के बाद कुछ इस टाइप से शो होता है, इनरोलमेंट नंबर नॉट फाउंड या result yet to be declare. तो बहुत सारे स्टूडेंट का इस टाइप से शो होता है। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिनका एक आधे सब्जेक्ट का रिजल्ट आ गया है पर कुछ सब्जेक्ट अभी उनके बाकी हैं। तो ऐसी सिचुएशन में, इस कंडीशन में आपको क्या करना होगा, अगर आपके भी कुछ सब्जेक्ट का रिजल्ट आया है, कुछ सब्जेक्ट का रिजल्ट नहीं आया है या किसी भी सब्जेक्ट का रिजल्ट नहीं आया है, तो सबसे पहले मैं आपको कहूँगा कि आप वेट करें, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि आपके पास सितंबर तक एग्ज़ाम चले थे और आपका जो रिजल्ट है वो धीरे-धीरे अपडेट किया जाता है, एक साथ आपका रिजल्ट नहीं आता है। आपका जो दिसंबर के एग्ज़ाम हुए थे उसका रिजल्ट भी आपका लगभग आने में जून जुलाई लग गया था, अगस्त तक आपका रिजल्ट अपडेट किया गया था। तो आपका ये जो रिजल्ट है अभी June 2022 exam का, इसे भी अपडेट होने में अभी अक्टूबर तक का टाइम लग जाएगा, इसलिए आप वेट करें। और अगर आप वेट नहीं कर सकते हैं, आपको थोड़ा जल्दी है कि आपका रिजल्ट जो है जल्दी आ जाए, जिससे कि आप आने वाले, जिससे कि आप आगे भी एडमिशन जल्दी ले सकें, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, IGNOU को आपको मेल करना होगा। अब आपको कहाँ मेल करना है, तो जैसा कि आप जानते हैं कि IGNOU के जो पेपर हैं वो एवलेशन सेंटर पे चेक होते हैं। तो जहाँ जहाँ IGNOU के जो आपके सेंटर हैं, आपको कौन से सेंटर पे मेल करना है, तो इसके लिए आपको एक लिस्ट दी गई है। अब कौन-कौन सी लिस्ट में आपका कहाँ-कहाँ जो सेंटर पड़ा था, जैसे कि आपका जो भी एग्ज़ाम सेंटर पड़ा था जिस भी सिटी में, तो आपको यहाँ पर देखना है कि आपका किस सिटी में एग्ज़ाम सेंटर पड़ा था, उस सिटी वाले आपको सेक्शन में देखना है रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर, और वहीं पर आपको मेल करना है। जैसे कि आपका अगर exam centre Delhi one, Delhi two, Delhi three, Jaipur, Jodhpur, Noida, इन सभी सेंटर में पड़ा था तो आपको इस मेल आईडी पर मेल करना है। या फिर आपका जैसे कि यहाँ पर दिया कोलकाता, कोरापुट, रघुनाथगंज, रांची, इन सभी सिटी में अगर आपका एग्ज़ाम सेंटर पड़ा था तो आपको इस मेल आईडी पे अपना मेल करना है। यहाँ पर सभी रीजनल एवलेशन सेंटर की लिस्ट दी गई है। यहाँ पर टोटल सेवन एवलेशन सेंटर है, आपको यहाँ पर मेल करना है। जिस भी एवलेशन सेंटर के अंडर में आते हैं, सबसे पहले क्या होता है, IGNOU के जो पेपर चेक होते हैं तो वो इवलेशन सेंटर में चेक होते हैं। अब कौन सी सिटी किस एवलेशन सेंटर में आती है तो यहाँ पर लिस्ट में दिया गया है। उन सेंटर में पेपर चेक होने के बाद, ये सारे पेपर चेक होने के बाद आपका मैदानगढ़ी न्यू दिल्ली में जाते हैं। इसके बाद वहाँ पर जितने भी मार्क्स हैं वो अपडेट किए जाते हैं। इसके बाद आपके मार्क्स शो होते हैं। तो अगर आपके भी अभी तक मार्क्स नहीं आए, आपका रिजल्ट नहीं आया है, तो आपको IGNOU को मेल करना है। जो भी यहाँ पर मेल आईडी दी गई है रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर की, आपको इस पे मेल करना है। जैसे कि आपका जो पेपर है वो नोएडा में हुआ है, नोएडा सिटी में हुआ है, तो आपको यहाँ पर evaluation Delhi at the rate IGNOU dot A C dot in पर इस मेल पर, इस मेल आईडी पर मेल करना है। तो आपका जो भी एग्जाम सेंटर था जिस भी सिटी में, तो आपको यहाँ पर लिस्ट में सबसे पहले देखना है। इसके बाद आपको मेल करना है। अब आपको मेल क्या करना है, तो मेल आईडी का जो फॉर्मेट है वो आपको मेरे इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पर मिल जाएगा। आप वहां से मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं, आप वहां पर मुझे मैसेज करें, then मैं आपको जो भी फॉर्मेट है वो दे दूंगा। या फिर आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, आपको वहां पर चैनल में भी मिल जाएगा, आपको जो भी मेल फॉर्मेट है वो आपको वहां मिल जाएगा। साथ के साथ ये जो आपकी लिस्ट है ये भी आपको वहां पर मिल जाएगी। तो ऐसे आपको, अगर आपको रिजल्ट चेक करना नहीं आता तो रिजल्ट आप ऐसे चेक कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपका रिजल्ट नहीं आया तो आप थोड़ा वेट करें, आपका रिजल्ट अपडेट कर दिया जाएगा, क्योंकि IGNOU में जो रिजल्ट है वो एक साथ अपडेट नहीं किया जाता है, थोड़ा टाइम लगता है। और फिर भी आपका रिजल्ट नहीं आता है तो जैसा भी आप मैंने आपको बताया कि आपको अपने रीजनल एवलेशन सेंटर पर मेल करना है और मेल का फॉर्मेट आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।